नमस्कार दोस्तों, CRESCENTEDUCATIONCLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आ रही है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा दोस्तों नया परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया गया है। दोस्तों 27 दिसंबर 2022 को दोस्तों ये जारी किया गया है कैलेंडर, और ये दोस्तों 2023 के लिए दोस्तों पूरा कैलेंडर फुल जारी किया गया है। दोस्तों इसमें इन्होंने कुछ UKPSC जो एग्ज़ाम कराता है उन परीक्षाओं को भी शामिल किया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं परीक्षा कैलेंडर। तो राजस्व विभाग में तो दोस्तों इस समय पर पटवारी की परीक्षा होने वाली है 8 जनवरी 2023, वन विभाग में वनारक्षी परीक्षा 22 जनवरी 2022, संस्कृत शिक्षा विभाग एवं उच्च शिक्षा विभाग में सहायक कुल सचिव मुख्य परीक्षा 2022। दोस्तों ये डेट पहले से ही घोषित की गई है, लेकिन इनमें कुछ जो डेट है उनमें दोस्तों परिवर्तन किया गया है। अब देखिए हम बात करेंगे जो अभी जिनका अधियाचन नहीं निकला है, जैसे कि कृषि, पशुपालन, उद्यान विभाग, अभी यहाँ पर स्टार बना हुआ है, इसका मतलब इनका भी विज्ञापन जारी नहीं हुआ है, जल्दी इनका विज्ञापन जारी होगा और इनकी परीक्षा दोस्तों यहाँ पर लिखी गई है 23 अप्रैल 2023। इसी तरह से न्याय विभाग में देखें, उत्तराखंड न्यायिक सेवा सिविल जज की 30 अप्रैल 2023, गृह विभाग में दोस्तों उप निरीक्षक पुलिस अग्निशमन अधिकारी, इसका दोस्तों अभी अधियाचन आ तो गया है मतलब, लेकिन विज्ञापन नहीं निकला है। इसी तरह से पर्यावरण पर्यवेक्षक, प्रयोगशाला सहायक, आप यहाँ पर देख सकते हैं वैज्ञानिक अधिकारी, विधि विज्ञान, इनकी दोस्तों यहाँ पर डेट दोस्तों लिखी गई है। मानचित्रकार, प्रारूपकार परीक्षा, इसके अलावा गृह विज्ञान में भी आप देख सकते हैं। तो कुछ दोस्तों इन्होंने क्या किया है कि यूके ट्रिपल एस सी के एग्जाम के संग संग UKPSC के एग्जाम को भी दोस्तों यहाँ पर अभी सम्मिलित करने का काम किया है। इस तरह से आप देख सकते हैं गृह विज्ञान है, जीएस वैज्ञानिक सहायक, विधि विज्ञान प्रयोगशाला परीक्षा 2023 दोस्तों यहाँ पे लिखी गई है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखिए, काफ़ी समय से इंतजार हो रहा था यहाँ पर दोस्तों, राजस्व परिषद सचिवालय प्रशासन महाधिवक्ता कार्यालय एवं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सम्मिलित समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की जो प्रारंभिक परीक्षा दोस्तों 2023 में, ये दोस्तों 18 जून 2023 को होगी। अभी दोस्तों इसका विज्ञापन जारी नहीं किया गया है, जहाँ पर स्टार बना हुआ है तो इनका विज्ञापन जारी नहीं किया गया है। तो इसका मतलब है कि जो सचिवालय में समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की पोस्ट है वो दोस्तों जल्दी आ जाएगी और 18 जून को दोस्तों आपका प्रारंभिक परीक्षा हो जाएगी, प्राइमरी एग्जाम मतलब कि प्रीलिम्स हो जाएगा। इसी तरह से कार्मिक विभाग में भी सम्मिलित राज्य सिविल प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा यानी कि सिविल सर्विसेज का भी दोस्तों पीसीएस का भी जल्दी नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और ये भी दोस्तों इसकी प्रारंभिक परीक्षा 2 जुलाई 2023 को बोली गई है। कार्मिक विभाग में अगेन देखिए सम्मिलित राज्य अवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा का भी नाम आ रहा है दोस्तों यहाँ पर, यानी कि लोअर सबऑर्डिनेट की परीक्षा भी दोस्तों यहाँ पर होगी। और राजस्व निरीक्षक प्रारंभिक परीक्षा 2023, तो ये भी दोस्तों आपकी 23 जुलाई 2023 में होगी। तो ये दोस्तों आपका 2023 का दोस्तों इनके द्वारा दिया गया है। इसके अलावा देखिए विभिन्न विभाग हैं, जैसे कि सम्मिलित अवर अभियंता, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विद्युत यांत्रिकी परीक्षा 2023, तो इसका भी दोस्तों अभी अध्याचन नहीं आया है, मतलब कि ये जेई की पोस्ट आएंगी दोस्तों। तो यहाँ पर इसका तेईस अग-, 13 अगस्त 2023 में एग्जाम होगा।
ऐसी दोस्तों जैसे कि अन्वेषक कम संगणक सहायक सांख्यिकी अधिकारी की जो परीक्षा दोस्तों इसको थोड़ा शिफ्ट कर दिया है, अब ये 20 अगस्त को दोस्तों होने वाली है। न्याय विभाग में भी देख सकते हैं कि सिविल जज और ऐसे ही दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कई सारी एग्ज़ाम दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। राजस्व परिषद विभाग में, सचिवालय प्रशासन विभाग, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में यहाँ पर उन्होंने दे दिया कि भाई आर ओ आर की मुख्य परीक्षा कब होगी, जो अभी हमने जिसके बारे में बात करी थी, प्रीलिम्स उसका जून में होगा और सितंबर में दोस्तों इसका मेंस हो जाएगा। ऐसी राज्य संपत्ति विभाग है, व्यवस्थापक व्यवस्था अधिकारी है, चौबीस सितंबर को होगी। पशुपालन विभाग में भी दोस्तों पोस्ट आएगी जिसकी परीक्षा आपकी एक अक्टूबर 2023 को होगी। इसके अलावा गन्ना पर्यवेक्षक, राजकीय दुग्ध पर्यवेक्षक, ठीक है ना, संभागीय निरीक्षक, ये दोस्तों कई सारी पोस्ट अभी इसमें आने वाली है। ज़्यादातर दोस्तों ऐसे हैं कि जिनके अभी तक विज्ञापन जारी नहीं किए गए। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि रेंजर की भी दोस्तों वन क्षेत्राधिकारी प्रारंभिक परीक्षा भी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2023 को दोस्तों ये इसका विज्ञापन जल्दी जारी होगा और 5 नवंबर 2023 में इसके प्रीलिम्स हो जाएगा। लौंगिक अधिकारी की भी दोस्तों काफ़ी समय से पोस्ट नहीं आई है, ये भी आएगी और इसका एग्जाम भी इस समय पे हो जाएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक और मुख्य दोस्तों परीक्षा दिखाई देती है, प्राविधिक शिक्षा विभाग में प्रधानाचार्य राजकीय पॉलिटेक्निक मुख्य परीक्षा दोस्तों होगी और ये 8 नवंबर 2023 को होगी। अभी इसका विज्ञापन जारी नहीं किया है। अब बात करेंगे वन विकास निगम में स्केलर की परीक्षा होगी, अभी विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। कार्मिक विभाग सम्मिलित राज्य सिविल प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा यानी कि सिविल सर्विस का जो मेंस होगा वो ग्यारह पंद्रह से पंद्रह दिसंबर के बीच में हो जाएगा। इसके अलावा अभी पर्सनल असिस्टेंट का नहीं निकला है, अपर निजी सचिव की भी की भी विज्ञापन अभी दोस्तों नहीं हुआ है एपीएस का, तो 17 दिसंबर 2023 को होगा। और इसके अलावा बंदी रक्षक परीक्षा, इसका रिटर्न एग्जामिनेशन, इसका तो विज्ञापन आ गया है, 24 दिसंबर को होगा। और इसके अलावा देख सकते हैं कि सम्मिलित राज्य यानी कि लोअर पीसीएस का दोस्तों जो मुख्य परीक्षा है दोस्तों वो 27 से 28 दिसंबर के बीच में होगी। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ दिया है दोस्तों कि जो स्टार परीक्षाओं का विज्ञापन अभी प्रकाशित नहीं हुए हैं और वर्ष 2023 में विज्ञापन प्रकाशित किया जाना है। और सभी ध्यान रखना है कि जो परीक्षाएँ, जो तिथियाँ हैं वो संभावित हैं, इनकी तिथियों में परिवर्तन किया जा सकता है, ठीक है ना। तो अभी इन्होंने पहले दोस्तों एक कैलेंडर जारी किया था छब्बीस सितंबर 2022 को, और इसमें जो परीक्षा कैलेंडर में जितनी भी उक्त परीक्षाएँ, जितनी भी उसमें लिखित परीक्षाएँ थी, उनमें क्या किया है कि कुछ संशोधन किया गया है, इस कैलेंडर को में सम्मिलित कर लिया गया है, ठीक है ना। तो उसमें जो जो परीक्षाएं थी उसमें संशोधन करके इसमें उसको सम्मिलित कर दिया गया। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर जो दो मुख्य परीक्षाएं जिनका नाम यहाँ पर से गायब है, पहला तो दोस्तों यह है कि उत्तराखंड प्रवक्ता और दूसरा दोस्तों है पॉलिटेक्निक लेक्चरर, ठीक है ना। इनका क्या हो रहा है, देखिए दोस्तों यहाँ पर अब सबसे बड़ी बात है कि ये वो परीक्षाएं हैं दोस्तों जिनका अधियाचन UKPSC के पास पहुंच चुका है और अधियाचन बिल्कुल करेक्ट है। अब UKPSC को जस्ट इनके अधियाचन को रिलीज़ करना है, ओके। अब यहाँ पर अभी मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो प्रवक्ता का अधियाचन है दोस्तों वो अभी शासन को वापस लौटा हुआ है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी कमियां हैं। तो उसमें क्या होगा कि वो जब शासन से वापस आएगा लौट के करेक्ट होके, तभी जाके दोस्तों उसको रिलीज़ किया जाना उचित होगा। इसीलिए उसको परीक्षा कैलेंडर में दर्शाया नहीं गया है क्योंकि वो शासन से कब तक वापस आएगा ये कोई नहीं जानता, ठीक है ना।
यानी कि शिक्षा विभाग से कब वो सही होके आएगा। तो अभी फ़िलहाल UKPSC को भी इसके बारे में खबर नहीं है। इसी तरह से दोस्तों जो पॉलिटेक्निक लेक्चरर का भी मामला है दोस्तों, वो भी वही है कि जो सिलेबस है, सिलेबस अभी तक दोस्तों डिसाइड नहीं है, सिलेबस को अभी तक शासन से अनुमति नहीं मिली है। तो ऐसे में दोस्तों अभी भी अधियाचन अपूर्ण है। जब तक अधियाचन पूरा नहीं हो सकता तो UKPSC अभी वो उसको कब रिलीज़ करेगा, जब तक वो शासन से स्वीकृत होकर नहीं आएगा तब तक UKPSC उन पोस्टों को भी रिलीज़ नहीं कर सकता। तो इसलिए दोस्तों उसको अभी परीक्षा कैलेंडर में सम्मिलित नहीं किया गया है। बट अगर परीक्षा कैलेंडर में उनको सम्मिलित नहीं किया गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो 2023 में नहीं आएंगी, बिल्कुल उनकी संभावना रहेगी। जैसे ही दोस्तों आपका अधियाचन उनके पास पहुंचेगा UKPSC के पास, वो उसको रिलीज़ जल्दी ही कर देगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.